नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है M.S. SSC NOTES में। तो दोस्तों, आप लोग जो BPSC TRE 3.0 का री एग्जाम दिए हैं उसका रिजल्ट का अगर इंतजार कर रहे हैं तो उसको लेकर एक बड़ी अपडेट आई है जो कि एक न्यूज़ के माध्यम से है, तो वो हम लोग आपके द्वारा शेयर करने वाले हैं। तो उसमें क्या है, कैसे है और आगे की क्या अपडेट है, यानी 4.0 को लेके क्या अपडेट है, ये भी मैं बताने वाला हूँ। ठीक है, तो सबसे पहले रिजल्ट की बात कर लेते हैं कि रिजल्ट के लिए आपने ये देख लिया होगा स्क्रीनशॉट, ठीक है, व्हाट्सएप का। तो इसमें क्या चीज़ है ये मैं बता दूं। इसमें ये कहा गया है कि फाइनल आंसर की जारी हो चुकी है और उसके बाद क्या बता, क्या, क्या बचा है, तो अब बचा है केवल और केवल रिजल्ट। ठीक है, तो रिजल्ट बोला जा रहा है कि विजयादशमी, विजयादशमी मतलब आप जो, जो नवरात्र होती है उसके एक दिन बाद विजयादशमी, जिसमें रावण को मारा गया था, ठीक है, जिसमें प्रभु श्री राम ने रावण को मारा था। ये बोला जा रहा है कि विजयादशमी के पहले पहले रिजल्ट देने की पूरी की पूरी कोशिश की जा रही है, क्योंकि जो रोस्टर्स हैं वो लगभग लगभग भेज दिए गए हैं, ठीक है, बीपीएससी को और जो आयोग है उसको भेज दिया गया है, तो सब कुछ क्लियर हो चुका है। तो यहाँ पे आप ये समझ लीजिए कि आपका जो रिजल्ट है वो बहुत जल्दी आने वाला है। और एक अपडेट और बता दें 4.0 के लिए, जिस जैसे ही क्या कहते हैं क्या होगा, जैसे ही इसका रिजल्ट लागू हो जाएगा, जारी हो जाएगा, वैसे ही 4.0 का भी प्रक्रिया शुरू हो जाएगी, पद की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। वैसे ऑलरेडी शुरू है, क्योंकि जितने जितने जिलों में जितने जितने सीट खाली हैं वो मंगाया गया है। ठीक है, जब पूरा कलेक्ट हो जाएगा तो वहां पर क्या हो जाएगा, 4.0 की वैकेंसी हमें देखने को मिल जाएगी। ठीक है, अब बात ये है कि हम तैयारी कैसे करें, क्या एस्टेट का रिजल्ट, तो एस्टेट का रिजल्ट की भी बात करें तो एस्टेट का भी रिजल्ट जल्द ही इसी समय पे ही जारी होने की आशंका है। ठीक है, और जो लोग एस्टेट का आंसर की मिला लिया है और उनका लग रहा है कि सही है, तो आगे की तैयारी कैसे करें, तो आगे की तैयारी भैया अभी शुरू कर दो, क्योंकि अभी शुरू करोगे तो पूरा सिलेबस आपका कवर हो जाएगा। फिर आपको लास्ट टाइम पे, लास्ट के 1 से 2 महीना प्रैक्टिस के लिए चाहिए होता है। याद रखना, लास्ट के 1 से 2 महीने क्या चाहिए होता है प्रैक्टिस के लिए। तो अगर अभी से तैयारी नहीं करोगे तो वहां पे प्रैक्टिस के, के दौरान आप क्या करोगे, बताइए। हाँ, तो आप थ्योरी लगा रहे होगे, जहाँ पे प्रैक्टिस की जरूरत है तो वहां पे थ्योरी लगाओगे तो फिर नहीं होगा। इसलिए अभी से तैयारी करना शुरू कर दें। और हाँ, एक और चीज कि जो हिंदी साहित्य के छात्र हैं, ठीक है, जो छात्र हिंदी साहित्य के हैं उनके लिए 4.0 के लिए बैच स्टार्ट कर दी गई है, ठीक है। बहुत ही डेडिकेटेड बैच होती है, बहुत ही लिमिटेड सीट्स होती हैं इसमें, तो आपको पता है, और जो पुराने बच्चे हैं उनको भी पता है कि कैसे क्लास चलती है, है ना, कैसे डेडिकेशन के साथ पढ़ाया जाता है। तो केवल और केवल ग्यारह सौ निन्यानवे इसकी फीस है। कितनी फीस है? ग्यारह सौ निन्यानवे। आज ही यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे संपर्क कर सकते हैं। ऐप का नाम है M S S S C notes, ठीक है। इस ऐप पे जाना है, यहाँ पे ये वाला बैनर दिखेगा, यहाँ पे हिंदी साहित्य और जीएस। <clears throat> कुछ लोग बच्चे कहते हैं इसमें व्याकरण होता है कि नहीं होता? होता है, व्याकरण होता है, साहित्य होता है, जीएस की क्लास होती है, मैथ्स की क्लास होती है, साइंस की भी होती है, और इसमें और किसकी क्लास होती है। तो जितने भी पीडीएफ्स होते हैं, जितने भी हैंड रिटन नोट्स होती है, सारी चीजें इसी में अवेलेबल होती है, केवल और केवल ग्यारह सौ निन्यानवे में, और साल भर की वैलिडिटी होती है। तो इतना सब कुछ मिल रहा है, तो आ जाओ, ज्वाइन करो, ठीक है। तो मिलते हैं फिर अगली क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद। और हाँ, एक बात और है कि अगर कोई दिक्कत हो तो आपके यहाँ पे नंबर दिख रहा होगा, ठीक है, जो नंबर दिख रहा है स्क्रीन पर दिख रहा है, उस नंबर पे आप कॉल भी कर सकते हो या व्हाट्सएप भी कर सकते हो। चलो, तो मिलते हैं अगली बात, अगली क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।